किसी भी गेक्टर को एक खतरना गेक्टर बनाने के लिए जो सबसे ज़दा इंपोर्टन्च जीज होती है वो हे वेपन्स वेपन्स ही है जिनकी मदद से हमारे गेम का मेंण प्रोटेग्निस्ट एक डेडली गेक्टर बन पाता है और weapons, enemies से fight करने में भी काफी जादा काम आते है बहुत सारे games हैं जिनमें game का main protagonist अलग-अलग type के powerful weapons कैरी करता है और इसी वज़ा से gaming universe में बहुत सारे weapons है एक से बढ़कर एक खतरनाक weapons और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले है top 10 most powerful weapons in video games के बारे में वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक important बात बता देता हूँ कि एक game से सिर्फ एक ही weapon को लिया जाएंगा वीडियो भूद जादा interesting होने वाली है वीडियो को एंट तर देखना वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करना और अगर आप मेरे चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्स्रेब करना मत भूलना साथी साथ option में से all option भी select करना ताकि आपको मेरे वीडियो की notification सबसे पहले मिले So without further loop, let's jump into the video हमारे top 10 most powerful weapons in video games की list में जो weapon number 10 पर निकल कर आता है उसका नाम है golden gun ये weapon है the golden eye 007 game से दिखने में तो ये gun एक normal gun जिसी दिखती है लेकिन है नहीं क्योंकि इस gun के एक ही shot से किसी भी opponent को kill किया जा सकता है फरक नहीं पड़ता कि उसका HP level कितना है एक ही shot और वो dead the golden gun एक signature weapon है assassin Francis को सकारा मांगा का और इसी weapon की मदद से उसने बहुत सारे enemies को एक ही shot में kill किया है gamers और experts का ये मानना है कि इस gun में इतनी power है कि ये बड़े-बड़े demons और बड़े-बड़े creatures को एक ही shot में kill कर सकता है लेकिन ये तो सिरिफ एक थेरी है क्योंकि इसे practically prove नहीं किया गया है इस वज़े से मैंने इस gun को top 10 most powerful weapons in video games की list में number 10 पर रखा है so हमारी इस list में जो weapon number 9 पर निकल कर आता है उसका नाम है zero point energy filled manipulator better known as gravity gun ये weapon निकल कर आता है half life series से और नाम से ही आपको पता चल गया होगा कि ये weapon क्या काम करता है इस weapon की मदद से आप कुछ हद तक gravity को control कर सकते हो चोकि अपने आप में एक काफी बड़ी बात है पूरे game में आप इस gun की मदद से किसी भी object को उठा कर यहां से वहां फेक सकते हो इस gun में anti gravity law apply होता है इसी की वज़े से आप बड़े बड़े objects को भी यहां से वहां उठा कर फेक सकते हो फरक नहीं पड़ता कि वो object कितना बड़ा है और कितना heavy है gravity gun की मदद से आप उस object को उठा कर यहां से वहां फेक सकते हो in fact objects को आप आपके opponent के उपर भी फेक सकते हो और जब gravity gun citadel के confiscation field के contact में आई तो ये gun और भी ज़ादा खतरनाक बन गई थी और vaporized होने की बजाए ये gun सुपर charge हो गई थी इसी वज़े से gravity gun और भी ज़ादा खतरनाक बन गई थी इसके पास capability आ गई थी कि ये अलग-अलग type के attacks दे सकती है और इनी सब चीजों को मद्दे नजर रखते होए मैंने इस gravity gun को हमारे top 10 weapons in video games की list में number 9 पर रखा है सो जो weapon हमारे list में number 8 पर है उसका नाम है BFG9000 अब इस weapon का नाम इस list में कैसे नहीं आता ये gun Doom series की सबसे powerful gun है ये gun दिखने में तो एक large solid metal gun है जोकि fire करती है large walls of green plasma 40 cells per blast BFG9000 अब यहाँ पर BFG का full form है big fucking gun जैसा नाम वैसा काम क्योंकि ये gun इतनी खतरनाक है कि ये बड़े-बड़े demons और बड़े-बड़े monsters को destroy करती है in fact एक group of demons को एक ही attack में पूरी तरह से destroy कर सकती है ये gun large amount of plasma energy project करती है जिसकी वज़े से mass destruction होता है अब जाहिर सी बात है क्योंकि ये weapon इतना ज़्यादा powerful है इस वज़े से मैंने इसे अपनी list में number 8 पर रखा है तो जो weapon हमारी list में number 7 पर है उसका नाम है take me kazushi ये weapon निकल कर आता है bio neta 2 से यू तो bio neta 2 में बहुत सारे weapons है एक से बढ़कर एक खतरनाक weapons लेकिन ये weapon सबसे जादा powerful है take me kazushi असल में एक बड़ा सा hammer है जिसको Japanese thunder god की sword को reforge करके बनाया गया है अब जाहिर सी बात है क्योंकि ये Japanese thunder god की sword को reforge करके बनाया गया है इस वज़े से इसके पास incredible amount of power है और इसी वज़े से इस hammer का main element है lightning take me kazushi की मदद से massive damage दिया जा सकता है अपने enemies को ये इतना खतरनाक weapon है कि इसके एक ही attack से बड़े बड़े beings अपने गुटनों पे आ जाते है और इस weapon को bio neta ने bio neta 2 में बहुत जादा use किया है इस weapon की मदद से उसने बहुत सारे enemies को मारा है इस weapon की मदद से आप group of enemy को बस अपने एक ही attack में destroy कर सकते हो take me kazushi के lightning attacks इतने जादा खतरनाक होते है कि opponent जलके खाक हो जाता है इसी सब को मदद नजर रखते हुए मैंने इस weapon को number 7 पे रखा है सो जो weapon हमारी list में number 6 पर है उसका नाम है Master Sword from the Legend of Zelda series Master Sword एक ऐसी सौड है जिसको normal sword समझनी की गलती बिलकुल भी मत करना क्योंकि ये one of the most powerful swords में count होती है सो मैं आपको बता दू कि एक ऐसी सौड है जिसकी मदद से darkness को खतम किया जा सकता है यानि कि evil entities और evil forces को destroy किया जा सकता है ये एक holy sword है इसे कोई भी era gera नत्तुखेरा यूज नहीं कर सकता इसके साथ साथ Master Sword की मदद से आप Sword Beams को भी shoot कर सकते हो ये sword इतनी जादा शार्प है कि ये कुछ हद तक time को भी काट देती है इनी सब reasons की वज़े से मैंने Master Sword को हमारी लिस्ट में number 6 पर रखा है सो अब time आच चुका है हमारी लिस्ट के top 5 most powerful weapons in video games के बार में बात करने का सो जो weapon हमारी इस लिस्ट में number 5 पर है उसका नाम है Chaos Eater अगर आपने Darksiders game खेला होंगा तो आपको पता चल गया होंगा कि मैं किस weapon के बार में बात कर रहा हूँ Chaos Eater, War की सबसे जादा powerful sword है Darksiders game में और Chaos Eater के पास ability है कि वो absorb कर सकती है Chaos energy अपने defeat किये गए enemies की body से यही energy यूज होती है War के Chaos form को unleash करने के लिए दिखने में Chaos Eater एक बड़ी सी flame engulfed sword है और यह sword बन जाती है Elgolfing Hellfire to Bloody Carnage इस weapon की मदद से बड़े-बड़े monsters और बड़े-बड़े creatures को destroy किया जा सकता है और यह हमने Darksiders game में भी देखा है War इस sword की मदद से बहुत सारे enemies को खतम करता है Chaos Eater में इतनी power है कि आप इस sword को use करके Large group of monstrous creature को बस एक ही strike में खतम कर सकते हो और इनी सब reasons की वज़े से मैंने Chaos Eater को हमारी list में Top 5 position पे रखा है So जो weapon हमारी list में number 4 पर आता है उसका नाम है Dagger of Time और यह weapon निकल कर आता है Prince of Persia सीरीज से जिन लोगोंने Prince of Persia गेम खेला होंगा उन्हें पता होंगा कि यह weapon क्या करता है और इस weapon के नाम से भी आपको समझ में आ गया होंगा कि यह weapon क्या करता है यह weapon time को manipulate करने का काम करता है इस weapon की मदद से आप कुछ हद तक time को control कर सकते हो dagger of time की मदद से आप time को reverse कर सकते हो time को रोक सकते हो, time को slow कर सकते हो और भी बहुत सारी time related powers आपके पास आ जाती है dagger of time की power की मदद से Prince ने बहुत सारे opponents को खतम किया है लेकिन हमें यहाँ पर एक चीज नहीं बूलनी चाहिए कि यह सारी powers dagger की अपनी नहीं है बलकि यह सारी powers उसे sands of time से मिलती है dagger of time तो बस एक container है जो की sands of time को contain करके रखता है बिना sands of time की यह dagger एक normal dagger बन जाता है और इस dagger से फिर आप जादा कुछ नहीं कर सकते और एक बात अगर आप इस weapon को use करते हो तो आपकी पिछे guardian of time धाका लग जाएंगा और इनी सब reasons की वज़े से मैंने dagger of time को number 4 पर रखा है so जो weapon हमारी लिस्ट में number 3 पर है उसका नाम है Scythe from Dante's Inferno यह weapon Dante's Inferno से है और यह weapon Dante का primary weapon है और यह weapon पहले date का था जिसको मार कर Dante ने उसके पास से इस weapon को चीना था Beatrice को बचाने की अपनी जर्नी में दांते ने बहुत सारे demons और बहुत सारे monsters बहुत सारे अलग-अलग creatures को इस scythe की मदद से मारा है इस weapon के पास यह ability है कि अपने आपको shift कर सकती है अलग-अलग forms में और यह scythe अपने scythe को बड़ा छोटा भी कर सकती है यह scythe अपने spear-like form में भी आ सकती है chain hooked form में भी आ सकती है और दांते के आम को attach होने वाले blade के form में भी आ सकती है जो चीज इस scythe को सबसे खतरनाक बनाती है और जिस चीज की वज़े से यह scythe हमारे list में number 3 पर आ पाई है वो यह चीज़े कि यह souls को absorb कर सकती है एक दो souls को नहीं बलकि लाको souls को और इसी वज़े से यह upgrade हो हो के इतनी ज़्यादा strong बन जाती है कि इसके अंदर बस unholy powers ही बच जाती है souls की unholy powers की मदद से यह और भी ज़्यादा strong बनते रहती है इन unholy powers की वज़े से scythe में अलग-अलग type के abilities आने लगती है सिर्फ souls की unholy powers की वज़े से नहीं बलकि हेल के अलग-अलग powerful creatures की unholy powers की मदद से scythe और भी जादा powerful बन जाती है इस scythe की power को release कर कर दानते ने lucifer को हराया था जो की हेल का ruler है सो जो weapon हमारी इस list में number 2 पर निकल कर आता है उसका नाम है devil sword दानते ये weapon है devil में cry 5 से और ये वही weapon है जो spardas devil arm और rebellion से मिलकर बना है ये devil में cry का अब तक का सबसे powerful weapon है और अब तक तो इसका कोई crack point notice नहीं किया गया है दानते इस weapon को कही से भी कभी भी समन कर सकता है और अब तक तो आपको पता चल गया होगा कि ये devil में cry के सबसे powerful swords को मिला कर बना है मतलब spardas devil arm और rebellion से तो सोच लीजे कितना ज़्यादा powerful होगा और सबसे ज़्यादा खास बात इसी sword की वज़े से दानते का scene devil trigger form unlock हुआ sword master mode में sword follow करती है एक formation को जिसे कहा जाता है chaser इसमें actually होता ये है कि sword दानते के mill moves को copy करना शुरू कर देती है जिसकी मदद से opponents को extra damage दिये जाते है इस sword की मदद से और भी जादा खतरनाक modes को unlock किया जा सकता है जैसे कि trickster mode और royal guard mode इनी सब reasons की वज़े से मैंने sword को हमारी list में number 2 position पे रखा है जो weapon number 1 पर है उसके बारे में जानने से पहले हम कुछ honorable mentions के बारे में जान लेते है ये वो weapons है जो की काफी ज़्यादा powerful है लेकिन मैं उन्हें वीडियो में include नहीं कर पाया so जो weapon हमारी इस लिस्ट में number 1 position पर है उसका नाम है Blade of Olympus ये weapon निकल कर आता है God of War सीरीस से God of War सीरीस का ये सबसे ज़्यादा powerful weapon है इस weapon को Zeus ने बनाया था Great War के दोरान Titans को खतम करने के लिए ये एक ऐसी sword है जिससे Immortals को मारा जा सकता है और इसी weapon की मदद से Zeus ने The Great War को end किया था अब जाहिर सी बात है इस weapon को The King of Gods Zeus ने बनाया है इस वज़े से ये weapon बहुत ज़्यादा powerful है Blade of Olympus का ही यूज़ करकर Kratos ने Kronos को मारा था जो कि एक बहुत बड़ा Titan था और उसका Grandfather था Blade of Olympus के पास Godly powers है इतनी power से कि बस इसके एक ही attack से लाखों लोगों की आर्मी को खतम किया जा सकता है और ये हम God of War 2 में देख चुके है कि कैसे Zeus ने अपने एक ही attack से लाखों लोगों की आर्मी को खतम कर दिया था इन सब बातों से तो आपको समझ में आ गया होंगा कि ये weapon कितना जादा powerful है इस weapon की मज़द से एक immortal being को मारा गया था यानि कि King of Gods Zeus को और इनी सब reasons की वज़द से मैंने Blade of Olympus को number one position पे रखा है और हाज इन weapons का नाम मैंने इस वीडियो में include नहीं किया उन weapons के बारे में आप मुझे comment section में बता सकते हो और अगर मुझे आपका comment सही लगा तो मैं आपके comment को मेरे अगली वीडियो में feature करूँगा सो बस आज की इस वीडियो में इतना ही I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आने पर वीडियो को like कीजिए और अगर आप मेरे चनल पे नए हो तो चनल को subscribe करना मत बूलना साथी साथ option में से all option भी select करना ताकि आपको मेरे वीडियो की notification सबसे पहले मिले और अगर आप मुझसे personally connect होना चाहते हो तो मेरी Instagram ID की link description में दी गई है आप वहाँ से जाकर मुझे follow कर सकते हो So मैं मिलता हूँ आपसे अपनी next studio में So finally, thanks for watching